सो ऑल राइट, movie की स्टार्टिंग आयरलैंड के शहर डबलिन को दिखा कर होती है, जहाँ पर हम सभी ही हैमिल्टन यूनिवर्सिटी में पढ़ रही एक पीएचडी स्टूडेंट शोबेन नाम की लड़की को दिखाते हैं, जो कि ये एक rarely undiscovered deep sea water में रहने वाले कुछ कॉम्प्लेक्स फर्नल बिहेवियर पैटर्न्स के एंडोरेंस जेलीफिश एंड फिशेस के ऊपर उनके ऊपर कुछ स्टडी कर रही थी। तो बस अब इन्हीं ही बातों को देखते हुए शोबेन, जो कि वह पर थ्योरेटिकल से हटकर प्रैक्टिकली उन कॉम्प्लेक्स सी वाटर एनिमल्स को कहीं ना कहीं देखना चाहती थी ताकि वो अपनी इस पीएचडी की रिसर्च को अच्छे से एक्सपांड कर सके। शोबेन वो अपने बिल्कुल ही पास में ही बैठे हुए प्रोफेसर माइकल से रिक्वेस्ट करते हुए अभी और इसी ही वक्त ही उनको अपने प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए काउंटी के किसी भी लोकल सी की तरफ भेजने के लिए कहती हैं ताकि ये वहां रहकर अपनी रिसर्च को अच्छे से कर सके। तो एनीवेज माइकल वो शोबेन की इन बातों को सुनते हुए इसको आज शाम को ही डबलिन से जा रही निम सिनो नाम की, जो कि बेसिकली एक बोट का नाम था, शोबेन को रेलेवेंटली उसमें जाने के लिए कहते हैं। तो बस अब इसी ही इंटेंशन के साथ सीन अब सीधा घूमकर निम सिनोर के ऊपर ही फोकस होता है, जहाँ पर शोबेन वो जैसे तैसे बोट पे आते ही उसकी मुलाकात इस शिप के ओनर जैक और इसकी वाइफ पैट्रिका से होती है, जो कि वो दोनों ही शोबेन को अपनी बोट पे आता हुआ देख अंदर से काफी खुश थे। तो अब देखते ही देखते जैक वो अपनी बोट फाइनली डबलिन से कोस्ट एली की तरफ तकरीबन एक हफ्ते के लिए रवाना हो जाते हैं। तो मीनवाइल अब इसी ही दिन रात को ब्रैंडन वो नॉर्मली शोबेन को, जो कि वो प्रोफेशन से एक कोस्ट गार्ड था, नॉर्मली उसको बोट का टूर ही दे रहा था बताते हुए कि, कि कौन सी चीजें कहाँ पर है और कौन सी किधर। तो तभी ही उसी ही दौरान ब्रैंडन को बोट के कॉरिडोर के राइट साइड बनी हुई लकड़ी की दीवार पे एक बिल्कुल ही होश उड़ा देने वाली चीजें देखने को मिलती है कि इस लकड़ी की दीवार का डेक का पूरा का पूरा हिस्सा बड़े ही अजीब तरीके से अपने आप ही सड़ रहा था। तो ब्रैंडन वो इस अनएक्सपेक्टिंग सीन को देखते हुए अपने पास ही में ही खड़ी हुई शोबेन एंड शिप के ओनर जैक को इस वियर्ड मैटर के बारे में देखने के लिए कहता है। तो जब पर जैक के उस पर्टिकुलर सड़ी हुई दीवार के अंदर हाथ लगाते ही उस हिस्से से शॉकिंगली किसी तरीके का लिक्विड बाहर निकलता हुआ दिख रहा था, जो कि मोस्ट प्रोबेबली समुद्र का पानी तो बिल्कुल भी नहीं था। तो हाउएवर अब जैक वो इस क्रीपी सी अजीब सी चीज को देखते हुए ठीक अपने सामने ही खड़ी शोबेन को इमीडिएटली समुद्र के अंदर जाकर डाइव करते हुए बोट के उस पार देखने के लिए कहता है, ताकि वो उन सभी को ही बता सके कि, कि आखिर में ये चीज क्या है, क्योंकि आफ्टर ऑल शोबेन वो इसी बारे में तो पीएचडी कर रही थी। तो एनीवेज अब सी के अंदर जाते ही शोबेन को एक काइंड ऑफ दिल दहला देने वाला सीन अपने ठीक आंखों के सामने देखने को मिलता है कि कि किसी तरीके के चमकीले से दिखने वाले बार्निकल्स वो शिप के चारों तरफ घेरा बनाते हुए उससे चिपक कर बोट की लकड़ी को खा रहे थे, जो सीरियसली देखने में काफी अनयूजुअल चीज थी। तो अब पानी के अंदर मौजूद शोबेन वो इससे इंसिडेंट को देख तुरंत ऊपर जाकर जैक ब्रैंडन और बाकी सभी को ही इस बार्निकल के मैटर के बारे में ही बताती हैं। तो तभी ही सामने खड़े पैट्रिका सैन, जैक एंड जूलिया वो कोई भी सोबेन के इन बार्निकल्स वाली बातों को सीरियस ही नहीं लेता, बिकॉज उन सभी को ही ऐसा लग रहा था कि, कि वो बार्निकल्स नॉर्मल सी कोई जेलीफिश वगैरह होगी जो गलती से इनकी बोट पर आकर चिपक गई होगी। और बस इतना कहते ही जैक और उसकी वाइफ पैट्रिका वो सभी ही अपने अपने काम पे चले जाते हैं। वेल अब ये बार्निकल्स खतरनाक थे कि भी नहीं, तो इस बारे में तो आप सभी को भी थोड़ी ही देर में पता चल ही जाएगा, बट अभी के लिए आप सभी ही बस इतना ही जान लीजिए कि उस बार्निकल्स का वो नीला कलर का लिक्विड जिसे हमने जैक के हाथ लगाते दौरान देखा था, वो एक काइंड ऑफ उस मछली का सलाइवा होता है जो कि अभी इस समय गलती से बोट पे एंड समुद्र के अंदर फैल गया था, जिसके बारे में जैक और बाकियों को बिल्कुल भी पता नहीं था। तो बस अब इस छोटी सी चीज का इम्पैक्ट बोट के अंदर मौजूद उन सभी पे जो पड़ने वाला था वो सीरियसली काफी दर्दनाक होने वाला था। आइए देखते हैं कैसे। तो अब इसी ही दिन रात को डिनर करते वक्त ब्रैंडन, टिन, शोबेन, सैन, पैट्रिक और जूलिया वो सभी ही मिलकर खाना वगैरह ही खा रहे थे। तो तभी ही खाना खाते दौरान शैन को अपनी आंखों में नॉर्मली इचिंग हो रही थी। तो इसी ही चीज को देखते हुए वो उठकर पीछे ही बने हुए किचन के सिंक के अंदर पानी से अपनी आंखों को ही धो रहा था, जिसका कनेक्शन समुद्र के पानी से जुड़ा हुआ था। तो आंखों के ऐसे धोते ही अचानक से शैन को पहले से भी ज्यादा जलन मचना शुरू हो गई थी। तो जिसे देखते हुए शैन वो इस बारे में कुछ करता तो उससे पहले ही उसकी दोनों की दोनों आंखें वो एकदम से अपने आप ही फट जाती हैं। तो जहाँ पर शैन की आंखों के से फटते ही उसके अंदर से कुछ काले कलर के बड़े ही घिनौने से दिखने वाले पैरासाइट से निकल आते हैं, जो कि ये उन्हीं ही बार्निकल्स के सलाइवा से बने थे, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। बट बात अभी इधर ही खत्म नहीं होती। वेल सैन के इतनी बुरी तरीके से मरते ही टीन, जो कि वो उसकी मौत से बिल्कुल ही अनजान था, वो खाना खा के शिप के डेक के अंदर बने हुए वॉशरूम में आकर नहा ही रहा था। तो इसी ही बीच हम सभी ही शावर से निकलते हुए पानी से उन्हीं ही बार्निकल्स के सलाइवा के लिक्विड को निकलता हुआ देखते हैं, जो कि वो सीधा जाकर टीन की बॉडी के अंदर घुस जाते हैं, जो कि उसको इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं था। तो अब इससे ही बीच डेक के ऊपर की तरफ Brandon, Jack, Julia and Soben वो सभी ही शैन की इस अनएक्सपेक्टिंग हुई मौत के बारे में कुछ सोच समझने की कोशिश ही करते। तो तभी ही उसी ही दौरान इन सभी को नीचे मौजूद टीन की बहुत ही तेज की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। तो जिसे सुन सोबेन एंड ब्रैंडन वो तुरंत ही भागकर डेक के अंदर आकर वॉशरूम का गेट ही खोलते हैं। तो ब्रैंडन को ठीक अपने सामने की तरफ टीन बुरी तरीके से खून से लथपथ नीचे बैठा दिखाई देने को मिलता है, जो कि ये इसकी हालत उसे ही बार्निकल के सलाइवा से हुई थी। तो खैर ब्रैंडन वो जैसे तैसे टिन को उठाकर पास में ही मौजूद उसको उसकी बॉडी पे बैंडेज वगैरह लगाते हुए बेड पर ही लेटा रहा था। तो अनफॉर्चुनेटली इसी ही बीच टीम की भी मौत बुरी तरीके से आग फुट जाने से सैम सैन की तरह ही हो जाती है, जिसके बारे में ब्रेंडन और बाकी सभी ही कोई कुछ भी नहीं कर पाता सिवाय टीन को तड़पते हुए मरते हुए देखने के अलावा। तो अब टीन के भी ऐसे मर जाने के बाद बोट के कॉरिडोर के अंदर सोबेन, जूलिया, पैट्रिका एंड ब्रैंडन वो सभी ही मिलकर अपने दोनों ही क्रू मेंबर्स की हुई इस अचानक ट्रेजिक डेथ को देखते हुए उससे इंसिडेंट के ऊपर बातचीत ही कर रहे थे कि, कि आखिर में कैसे और किस तरीके से या फिर हम बोले किस कारण से शैन एंड टीन की मौत हुई थी। बिकॉज अभी तक इन सभी को पता ही नहीं था कि, कि इन्हें चल रहे खून होने का कनेक्शन समुद्र का इन्फेक्टेड पानी है। तो एग्जैक्टली इन्हीं ही बातों के बीच जैक एंड जूलिया जिन्होंने थोड़ी देर पहले बेसिकली डिनर करते वक्त नॉर्मली खाना खाने के बाद किचन के नल से पानी पी लिया था, उन दोनों की भी तबीयत सडनली बातचीत के दौरान ही खराब हो जाती है। तो जहाँ पर पास में ही खड़ी पैट्रिका वो जैक को सहारा देते हुए बोट के अंदर बने हुए बेडरूम के अंदर ही ले जा रही थी। तो उससे पहले जैक की भी अनफॉर्चुनेटली टीन एंड सैम की तरह ही आंखों के एकदम से फट जाने से एट द मोमेंट ही डेथ हो जाती है। और वहीं दूसरी तरफ जूलिया की भी ठीक सोबेन के सामने ही बानिकल से बुरी तरीके से तड़पते हुए मौत हो जाती है। तो हाउएवर अब जैक एंड जूलिया के भी कहीं ना कहीं ऐसे मर जाने के बाद सीन अब डायरेक्ट इस movie के एंडिंग की तरफ ही वह लास्ट टाइम फोकस होता है, जहाँ पर पैट्रिका वो अपने हस्बैंड जैक की डेथ से वो अंदर से इतनी ज्यादा कहीं ना कहीं डिप्रेस होते हुए टूट गई थी कि, कि वो सीधा बोर्ड से जंप करते हुए पानी के अंदर छलांग लगाकर अपने आप को ही मार लेती हैं। जिधर पास में ही खड़े हुए ब्रेंडन एंड सोबेन वो पैट्रिका को ऐसे करने से रोक भी नहीं पाते, क्योंकि अब हालत ही कुछ ऐसे हो चुके थे। तो अब सैडली अपने सभी ही फेलो क्रू मेंबर्स कैसे मर जाने के बाद ब्रैंडन एंड शोबेन वो दोनों टिन, जैक एंड बाकी सभी की ही डेड बॉडीज को बेसमेंट के अंदर ही रख रहे थे। तो उसी ही दौरान आउट ऑफ नोवेयर बोट का इंजन ही वो अपने आप ही चलते चलते एकदम से ही इरप्ट हो जाता है, तो जिसके चलते पूरी बोट के अंदर ही चारों तरफ आग लगना शुरू हो जाती है। तो इस जलती हुई आग को देख शोबेन एंड ब्रेंडन के पास और कोई चारा ही नहीं था सिवाय इमीडिएटली अपने इस बोट को छोड़ पानी के अंदर अपनी एक छोटी सी इमरजेंसी एक एक लाइफ बोट पर ही उतर रहे थे। तो तभी ही उसी ही दौरान ब्रेंडन जिसका नीचे उतरते वक्त पैर स्लिप हो जाने से वो सीधा नदी के अंदर ही गिर गया था। शोबेन वो उसकी जान बचाने के लिए बिना कुछ सोचे समझे बोट से कूदकर ब्रेंडन की उन्हें बानिकल से जान ही बचा रही थी। तो उसी ही बीच शोबेन का हाथ वो गलती से उन्हें बानिकल्स के काटने से कट गया था, जो कि अब इसकी भी मौत शॉकिंगली बॉडी के अंदर इन्फेक्शन फैल जाने से सैम टीन एंड सैम की तरह ही कभी भी हो सकती थी। शोबेन वो ब्रेंडन को अपने बिना ही सिटी की तरफ जाने के लिए कहती हैं और खुद पानी के अंदर कूद कर ताकि वो इन्फेक्शन ब्रेंडन को न लग जाए, शॉकिंगली अपने आप को ही डुबाकर मार लेती हैं, जो कि इसके अलावा उसके पास और कोई चारा भी नहीं था।
और बस इसी के ही साथ हमारी ये movie एक मिस्टीरियस सी वाटर के बार्निकल्स के वायरस के साथ, जिसे हम चाहे तो SEA FEVER भी कह सकते हैं, शोबेन एंड बोर्ड पे मौजूद उन सभी ही लोगों के उससे इन्फेक्ट होते ही ब्रूटल तरीके से उनकी एक एक कर मौतों के साथ वियर्ड बट अनएक्सपेक्टिंग नोट पे एक इधर ही एंड हो जाती है।
तो वेल, दोस्तों यही थी
SEA FEVER movie की
एक्सप्लेनेशन एंड आई होप आप सभी को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने आने वाले वीडियो में ऐसे ही और मूवीज के एक्सप्लेनेशन लेकर आता रहूंगा। तो तब तक के लिए take care and peace out.